Hello and welcome back everyone. दोस्तों बात करेंगे आज wipro के बारे में। देखिए पिछले काफी सारे ट्रेडिंग सेशन से हर रोज ये एक नया लो क्रिएट कर रहा है। आज भी इसने इंट्राडे में थ्री सिक्सटी फाइव रुपीस तक के आसपास का लो क्रिएट किया था और फाइनली ये 366.4 पर बंद हुआ है। तो देखिए पिछले दो सालों के लो प्राइस पर ये आज बंद हुआ है। कंसिस्टेंटली नीचे आया है ये। फरवरी में 408 410 रुपए के आसपास ट्रेड करता था, वहां से ये कंसिस्टेंटली नीचे आ रहा है। ऑलमोस्ट डेली बेसिस पे 52 वीक लो क्रिएट कर रहा है। तो ऐसे में इन्वेस्टर्स का सवाल ये आता है ये शेयर और कहां तक गिरेगा, कहां पर आके ये गिरना बंद होगा और कब ये दोबारा यहां से बढ़ना स्टार्ट होगा। तो आज की इस वीडियो में नजर डालेंगे wipro के टेक्निकल्स पर, जानने की कोशिश करेंगे कि इसमें ये जो गिरावट चली आ रही है, पहले तो ये जानेंगे कि ये गिरावट कब तक कंटिन्यू रह सकती है, कहां जाकर ये शेयर रुक सकता है और दूसरा ये कब बढ़ना यहां से स्टार्ट हो सकता है। तो चलिए बिना टाइम को वेस्ट करते हुए फटाफट चलते हैं स्क्रीन पर और इसके टेक्निकल्स को डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले बात करेंगे कि ये शेयर कॉन्टिन्यूसली नीचे क्यों गिर रहा है। देखिए इसकी गिरावट के पीछे के दो कारण है। सबसे पहला कारण जो मेन कारण माना जा रहा है कि यूएस में जो रिसेशन इस वक्त वहां पर आया हुआ है उसकी वजह से इसके बिजनेस पर इंपैक्ट आया, इसके मार्जिन्स जो है ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन वहां पर कम हो गए हैं बिजनेस के। उसके अलावा नया बिजनेस भी ग्रो करने में इनको समस्या आ रही है, तो ये एक कारण है जो माना जा रहा है जिसकी वजह से इसका शेयर कॉन्टिन्यूसली नीचे आ रहा है। दूसरा कारण आप खुद भी देख सकते हो, देखिए टेक्निकल चार्ट यहाँ खुला हुआ है। 2020 में जब कोविड का क्रैश आया था तब ये 156, 160 रुपीज के आसपास आ गया था। वहां से कॉन्टिन्यूसली लगभग डेढ़ साल तक बढ़ता बढ़ता, दो साल तक बढ़ता बढ़ता 740 के आसपास आ गया था। तो लगभग साढ़े चार पांच गुना तो ये दो सालों में हो गया था। अब ऑब्वियस सी बात है, अगर कोई एक लार्ज कैप स्टॉक, एक बड़ी कंपनी, ब्लू चिप कंपनी अगर साढ़े चार पांच गुना हो जाएगी दो सालों में, तो डेफिनेटली उसमें प्रॉफिट बुकिंग जरूर आएगी। कितनी प्रॉफिट बुकिंग आएगी, कहां तक जाके ये रुकेगा, अब उस पर भी एक बार बात कर लेते हैं। देखिए यहां पर आप देख सकते हो ये इसका टेक्निकल चार्ट खुला हुआ है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड में है ये। 2022 के स्टार्टिंग से आपको दिख रहा है ये कॉन्टिन्यूसली नीचे आ रहा है। नीचे आने के बाद बीच में पिछले काफी सारे महीनों तक ये बीच में यहाँ कंसोलिडेट भी इसने किया, अब दोबारा से इसकी एक डाउन स्विंग फिर से स्टार्ट हो गई है। तो देखिए टेक्निकल के बेसिस पे अगर यहां देखूं तो तीन सौ रुपए का लेवल जो है ये एक सपोर्ट जोन बनता है, 300 तक भी ये आ सकता है इजीली। कोई ऐसे इसमें अगर ये 366 से गिरकर 300 आ जाए तो ये कोई हैराने वाली बात नहीं होगी। जब कोई स्टॉक एक स्ट्रॉन्ग ट्रेंड में होता है, चाहे वो अप ट्रेंड हो या डाउन ट्रेंड हो, उसमें मोमेंटम में स्टॉक कहीं भी निकल जाता है। तो देखिए यहां पर अगर ये 366 से गिरकर अगले तीन महीने में, छह महीने में 300 तक भी आ जाता है तो ये कोई एक सरप्राइज होने वाली बात नहीं होगी, क्योंकि आप पहले देख सकते हो पहले रैली कितनी बड़ी आई थी, 160 से बढ़कर 740 तक गया था। अब 740 से अगर 300 भी आ जाए तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी। तो टेक्निकल चार्ट पर तो देखिए अभी कोई भी स्ट्रेंथ के साइंस यहाँ दिख नहीं रहे हैं, कहीं भी ऐसा लग नहीं रहा है कि इस स्टॉक में बॉटम बन गया, अब ये यहाँ पर रुक जाना चाहिए या फिर यहाँ से दोबारा ऊपर जाना स्टार्ट हो जाना चाहिए। वैसे भी देखिए जिस तरह की इकोनॉमिक कंडीशंस ग्लोबली इस वक्त चल रही है, यूएस में कितने सारे बैंक्स वहां पर फेल हो गए हैं, कितने सारे बैंकिंग स्टॉक्स के शेयर्स क्रैश हो गए, तो उनका इंपैक्ट डेफिनेटली पूरी स्टॉक मार्केट पर भी आएगा और स्पेसिफिकली IT companies पर तो जरूर आएगा, क्योंकि इनका तो मेजर बिजनेस यूएस से आता है। तो अगले तीन से छह महीने थोड़े पेनफुल जरूर हो सकते हैं। छह, अगले छह महीने के बाद डेफिनेटली इसमें एक बॉटम जरूर बनना चाहिए। तीन छह महीने अगर ये नीचे आता है, रुकता है नीचे आके तीन सौ या इसके आसपास किसी लेवल के आसपास आके रुकता है, वहां तीन महीने छह महीने बिताता है, तब हम कह पाएंगे कि शायद इसकी जो डाउन ट्रेंड था, जो गिरावट थी, अब वो खत्म हो चुकी है। तो अगले तीन से छह महीने में स्टॉक में थोड़ा सा पेन जरूर रह सकता है। उसके बाद क्या होगा, क्या उसके बाद ये दोबारा से बढ़ना स्टार्ट होगा, वो अभी कह पाना था कि थोड़ा मुश्किल है। ऐसा भी हो सकता है नीचे आने के बाद तीन महीने छह महीने एक साल नीचे के लेवल्स पे बिताए और उसके बाद फिर से ऊपर जाने की कोशिश करे। तो अभी शॉर्ट टर्म में देखिए थोड़ा सा पेनफुल रहेगा ये स्टॉक। अगर आपने बाय किया हुआ है तो एवरेजिंग करने की जल्दी मत करो, आराम से बैठे रहो। तीन छह महीने निकल जाने तो तीन छह महीने मत देखो क्या प्राइस आ रहा है, छह महीने के बाद ही देखना क्या प्राइस है। उसके बाद अगर आप लेना चाहो, यहाँ से और ज्यादा नीचे आता है, अगर थ्री हंड्रेड के आसपास आता है तो उस लेवल पे अगर आप एवरेज करना चाहो तो कर भी सकते हो। अभी तो देखिए तीन महीने छह महीने थोड़ा सा इसमें पेन रहेगा, तीन महीने छह महीने आपको इसमें थोड़ा पेशेंस दिखाना पड़ेगा और होल्ड करके रखना पड़ेगा स्टॉक को।